हेलो एवरीवन वेलकॉम अगें टू लंडरी देतीमन आज हम करने वाले हैं क्लास 6 का चैप्टर नंबर 9 तो इसके कोशन आंसर हम लोग करेंगे चैप्टर का नाम है राजिस्थान में आधार भूत सेवाएं तो चलिए बिनादेरी के स्टार्ट करते हैं यहाँ पर बहुत सारे डेटाज आपको मिलेंगे जो कि आपको बहुत अच्छे से लंड करने हैं आप किसी भी एक्जाम की तियारी कर रहे हो राजिस्थान में तो वहाँ पर यहाँ से कुशन जो है वो हमेशा ही आते हैं आपको 6 से 12 के कुशन आंसर जो है वह है आपको बहुत अच्छे से देखने हैं वीडियो बार बार देखना है ताकि आपको यह चीज़े याद हो सकें ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं राजिस्थान की कुल कितनी साक्षरता है तो यह दो हजार ग्यारा की जंगर्णा के आध राजिस्थान में तो यह है 89.19 प्रतिशत राजिस्थान में वही महिला साक्षरता दर कितनी है तो यहां महिला साक्षरता दर है 52.12 प्रतिशत तो कुल साक्षरता दर 66.11 है वही पुरुष साक्षरता 79.19 परसेंट है और महिला साक्षरता 52.12 परसेंट है ठीक है तीनों ही आपको याद रखने होंगे राजिस्थान में उप स्वास्ते केंदर कितनी आवादी पर इस्थापित किये गए हैं तो यह हजार की आवादी पर इस्थापित किये गए हैं तो दिखिए राजिस्थान की जंता के स्वास्ते कल्यान के लिए एक हजार की आवादी पर स्वास्ते उपकेंद्र जो हैं वह इस्थापित किये गए हैं। राजिस्तान में प्राथमिक स्वास्ते केंद्र की इस्थापना कितनी आवादी वाले शेत्र में किये गए हैं। तो ये किये गए हैं तीस हजार की आवादी पर। नेक्स्ट देखिए, राजिस्थान में एक लाग की अवादी वाले इस्थानों पर कौन से केंदर इस्थापित किये गए हैं, तो वह किये गए हैं सामुदाइक स्वास्ते केंदर, ठीके, तो देखिए, एक हजार की अवादी पर स्वास्ते केंदर खोले गए हैं, तीस हजा सुकन्या सम्रद्धी योजना के तहत खाता कहां खुलवाया जाता है तो हमें पता है कि डांक विभाग में सुकन्या सम्रद्धी योजना के तहत खाता खुलवाते हैं 108 निशुल्क आपत कालीन सेवाएं किस से संबंदित हैं तो ये स्वास्ते सेवाओं से संबंदित है राजिस्थान का एक मात्र अंतरास्ट्री हवाई अड़ा कौन सा है तो वै है जैपूर का सांगा नेर हवाई अड़ा जैपूर का सांगा नेर हवाई अड़ा अंतरास्ट्री हवाई अड़ा है एक मात्र राजिस्थान का राजिस्थान परिवहन निगम की इस्थापना कब की गई तो यह की गई एक अक्टूबर 1964 इस्वी में ठीके क्योंकि हमें पता है कि राजिस्थान के परिवहन के जो साधन है वहाँ सड़क परिवहन जो है वो एहम रोल है उसका तो यहाँ पर राजिस्थान में राज्य परिवहन निगम की इस्थापना की गई एक अक्टूबर 1964 को नेक्स्ट देखिए राजिस्थान में सडकों की सरवादिक लंबाई किस जिले में है तो यहां जोधपूर में सरवादिक लंबाई है राजिस्थान में सडकों की सबसे कम लंबाई, न्यून्तम लंबाई किस जिले में है? तो सरवादिक है जोदपुर जिले में और न्यून्तम है धौलपुर जिले में राजिस्थान में इस्थित सबसे लंबा राष्ट्री राजमार्ग कौन सा है? राजिस्थान में इस दिद सबसे लंबा राष्ट्री राजमार्ग कौन सा है? तो वह है NH15, ठीके? NH15 जो है, वह सबसे लंबा राष्ट्री राजमार्ग है राजिस्थान का. NH15 को वर्तमान में किस नई नाम से जाना जाता है? तो NH15 का वर्तमान नाम है NH68, ठीके? ये याद है एक्जाम में आ सकता है अगले देखिए राजे स्थान में इस ते सबसे छोटा राश्टी राजमार्ग कौन सा है तो सबसे लंबा है एनेज 15 जिसका वर्तमान नाम 68 हो गया और सबसे छोटा राश्टी राजमार्ग है एनेज 71 नेक्स्ट है कुशन 17 एनेज 71 बी को वर्तमान में किस नए नाम से जाना जाता है तो इसे एनेज 919 919 ठीक है इस नाम से जाना जाता है तो इसका प्राचीन क्या नाम है वो भी याद रखिएगा वर्तमान में इसका क्या बदल के आया है नाम वो भी याद रखिएगा कि NH-71B जो है वह सबसे छोटा राजमार्ग है जिसका अब हम जानते हैं NH-919 के नाम से राजिस्तान में रेल्वे के कितने जोन हैं? कितने जोन हैं रेल्वे के दो हैं उत्तर पक्षमी रेल्वे और पक्षिम मध्य रेल्वे राजिस्थान में रेलवे के कितने मंडल हैं, पाँच मंडल हैं, जैपुर, जोधपुर, अजमेर, बीकानिर और कोटा आपको एक जगे सारी चीजे एक्जाम के टाइम में मिल सकें, ठीक है, तो ये बारवार मैं बोलती हूँ आप लोगों को, कि RBSC की जो बुक्स हैं, उनको इतने अच्छे तरीके से घोड कर पीजिए कि आपका कोई भी एक्जाम जो है, चाहे कोई भी दे आप, अभी ग्राम स राजिस्थान में पहली रेल गाड़ी कहां चलाई गई, तो यह है, जैपुर रियासत में, आगरा फोर्ट से बांदी कोई के बीच चलाई गई थी, अप्रेल 1874 में, ठीक है, आगरा फोर्ट से बांदी कोई के बीच में चली, राजिस्थान की पहली रेल गाड़ी, तो य यहां हमने हर एक लाइन जो है वो देखी है चैप्टर की चैप्टर में जितनी भी कुश्यन बन सकते थे वो सभी मैंने यहां पर ले लिये हैं ताकि आपका चैप्टर जो है उसमें से एक भी लाइन ना चूटे ठीक है तो यहां आपका यह चैप्टर होता है complete, next हम चलेंगे चैप्टर 10 पर जो की होगा लोग संस्कृती एवं कला और 10 चैप्टर जो है 6th क्लास का यह थोड़ा सा बड़ा है ठीक है तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में, thank you